काफ़ी ठंड है। हे गाइस, आज हम बात करेंगे photoshop के कुछ tips & tricks के बारे में जो आपकी प्रोडक्टिविटी को नेक्स्ट लेवल पे ले जाएगी। उससे पहले मैं एक बात बता दूँ, अगर आपने मेरी ये photoshop को तेज करने वाली वीडियो देखी है तो हमने इस वीडियो में जाना था कि कैसे आप photoshop को बहुत ही तेज एंड फास्ट कर सकते हैं। photoshop को तो फास्ट कर लिया, अब खुद को फास्ट करने की जरूरत है। यस, ये सोने पे सुहागा वाली बात है। 7 photoshop के tips & tricks जो बहुत ही कम लोगों को पता है, लेकिन इससे प्रोडक्टिविटी बहुत इंक्रीज होती है। तो चलिए शुरू करते हैं। सो, सबसे पहला टिप है कि अपनी photoshop के वर्क स्पेस को कस्टमाइज करना। सो, अभी आप ये नॉर्मल इंटरफेस देख रहे हैं photoshop का, जो ऑलमोस्ट सब यूज करते हैं, लेकिन मैं ये वाला इंटरफेस यूज करता हूँ। यानी मेरा जो टूल बार है वो लेफ्ट की जगह ना हो के राइट राइट की जगह है, क्योंकि मैं अपने माउस को बार-बार इस साइड नहीं ले जाना चाहता, लेफ्ट साइड, क्योंकि मैं राइट साइड मेरी लेयर्स है तो मैं भी चाहता हूँ मेरा टूल बार भी राइट साइड रहे, जिससे मुझे बार-बार उस साइड ना जाना पड़े कोई भी टूल सेलेक्ट करने के लिए माउस से। ये स्मार्ट गेम है, मुझे पता है। तो ये मेरा तरीका है जिससे मैं बहुत फास्ट तरीके से वर्क कर पाता हूँ। अब मैं एक चीज़ आपको बता दूँ, तो आपको भी अपना एक पर्टिकुलर वर्क स्पेस बनाना है और उस वर्क स्पेस को बनाने के बाद आपको सेव कर लेना है, क्योंकि हम सब जानते हैं photoshop क्रैश होता रहता है और हर वक्त सेटिंग चेंज होती रहती है। तो आप अपना खुद का एक वर्क स्पेस बना लेंगे ना, तो जब चाहे तब आप उसे लोड कर सकते हैं। इसे मैं बताता हूँ कैसे करते हैं। तो ये मेरा नॉर्मल वर्क स्पेस है। अब पहले मैं इसे रीसेट कर लेता हूँ। आप यहाँ पे विंडो पे जाएंगे, वर्क स्पेस पे जाएंगे, तो ये देखिए मैंने अपने नाम से सेव कर रखा है, ये मेरा वर्क स्पेस है। तो सबसे पहले मैं इसे रीसेट एसेंशियल्स कर देता हूँ। आप देख सकते हैं कि एक नॉर्मल जो वर्क स्पेस हमें मिलता है वो कुछ इस तरीके से मिलता है। ओके, आपको करना क्या है कि आपको ये टूल बार ले जाके यहाँ पे बस फिट कर देना है इस तरीके से कुछ, जो मैं करता हूँ, ठीक है। तो अब यहाँ से आप टूल बार्स कोई भी ले सकते हैं और आप चाहें तो जैसे ये, ये सब मैं हटा देता हूँ, मैं सिर्फ लेयर की ये रखता हूँ। लेकिन अगर आप चाहें तो सबसे पहले हम इसे क्लोज कर देते हैं ना। अगर आप चाहें तो आप अपना वर्क स्पेस ऐसे अरेंज कर सकते हैं, ठीक है, जैसे मैंने ये किया है। अब मैंने अपना वर्क स्पेस कुछ इस तरीके से ले लिया है और यहाँ से मैं कोई भी कलर सेलेक्ट कर सकता हूँ कुछ इस तरीके से। अब मान लीजिए मुझे वर्क स्पेस सेव करना है अपना, तो मैं यहाँ पे विंडोज़ पे क्लिक करूँगा, वर्क स्पेस पे क्लिक करूँगा और यहाँ पे न्यू वर्क स्पेस पे एक बार क्लिक कर दूंगा। अब मैं किस नाम से इसे सेव करना चाहता हूँ, ठीक है, तो मैं स्पाइडरमैन, समझ लीजिए मेरा नाम स्पाइडरमैन है। और यहाँ पे आप सेलेक्ट कर सकते हैं आप क्या क्या सेव करना चाहते हैं इसके साथ, टूल बार, मेनू ऑप्शन और कीबोर्ड शॉर्टकट। तो मैं कहूँगा आप तीनों इस पर क्लिक कर सकते हैं, ठीक है, और सेव। नाउ जैसे मैं यहाँ पे एसेंशियल्स को रीसेट कर दूँ। अब आपका ये वर्क स्पेस कभी भी अगर वर्क स्पेस आपका नॉर्मल रीसेट हो जाए तो आप अपने वर्क स्पेस को नॉर्मल यहाँ पे जाके और अपना अपना नाम सेलेक्ट कर सकते हैं, जैसे स्पाइडरमैन। तो ये मेरा वापस से वर्क स्पेस आ गया। हम दूसरी बात करेंगे, वो बात करेंगे हम जूम करने की और कैसे हम एक जगह से दूसरी जगह जा सकते हैं फोटो के अंदर। यानी ये एक नॉर्मल एक्टिविटी है जो हर एक photoshop यूजर परफॉर्म करता है, ये जूम करना, एक प्लेस से दूसरे प्लेस में जाना। तो इसको आसान बनाने के लिए यहाँ पे कुछ कीवर्ड्स हैं जो मैं बताना चाहूंगा। तो चलते हैं अपने वर्क स्पेस में। ना अब आप यहाँ पे देख सकते हैं कि मैंने यहाँ पे ब्रश सेलेक्ट किया हुआ है और अगर आप मैं जेड को होल्ड करूँ तो जूम का ऑप्शन आ गया, और अगर मैं माउस को राइट साइड ले जाऊँ तो ये जूम इन हो रहा है और लेफ्ट साइड ले जाऊँ तो ये जूम आउट हो रहा है, ठीक है। अब अगर आप छोड़ दोगे इस बटन को, जेड को, तो ये देखिए नॉर्मल ब्रश ही आ गया वापस। ओके ना दूसरी बात, अगर आप यहाँ से जूम कर रहे हो और यहाँ पे हो तो अगर आप स्पेस बार को होल्ड करोगे तो ये हैंड आ जाएगा। तो हैंड से आप किसी दूसरे पार्ट पे ऐसे जा सकते हो। जैसे मैं यहाँ चला गया और जूम करता हूँ इसे, और अगर मैं स्पेस बार दबा रहा हूँ तो ये हैंड का ऑप्शन आ रहा है और माउस से ऊपर नीचे ले जा रहा हूँ मैं, माउस को ऊपर नीचे ले जा रहा हूँ मैं, जहाँ ना जहाँ भी जाना चाहता हूँ वहाँ चला जाऊँगा। और अगर मैं स्पेस बार छोड़ दूंगा तो मैं वापस मेरा ये ब्रश आ गया। ओके ना, अब इसमें एक और ट्रिक मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जैसे आपने कहीं पे जूम किया है, ठीक है ना, अगर आप एच को होल्ड कर रहे हो ना और माउस से बटन क्लिक कर रहे हो, ठीक है, लेफ्ट बटन, तो कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ जाए, यानी आप जहां भी जाना चाहे वहां जा सकते हैं। अब आपको बस बटन छोड़ना है माउस का, तो आप यहाँ पे आ जाएंगे। एक बार और बटन दबाएंगे, मैं यहाँ पे एच होल्ड किया हूँ, आपको ये बात याद रखना है। तो मैं यहाँ पे जाऊंगा और अगर बटन छोड़ दूंगा माउस का तो यहाँ पे आ गया, और मैंने अब बटन भी छोड़ दिया एच का। तो ये कुछ इस तरीके से काम करता है ना। तीसरी बात आती है कि किसी भी एक पर्टिकुलर कलर को, यानी कोई एक पर्टिकुलर कलर है इमेज, सिर्फ उसे चेंज करना है आपको, अगर एक दो सेकंड में ही आप कैसे चेंज कर सकते हैं। अब मानते हैं कि हमारे पास स्पाइडरमैन है और मुझे इसका कलर चेंज करना है, तो आपको कंट्रोल और यू प्रेस करना है। तो यहाँ पे ये, यहाँ पे ह्यू एंड सैचुरेशन का टैब ओपन हो जाएगा और यहाँ से आप ये मास्टर दिख रहा है, आप जो भी कलर आपको चेंज करना है वो आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे रेड है तो मैं रेड को सिलेक्ट करूंगा और ये देखिए अब मैं रेड को चेंज कर रहा हूँ। तो यहाँ जहाँ जिस जिस पार्ट पे रेड है वो वो चेंज हो रहा है, आपको दिख रहा है। सो आई थिंक सो ये ये कलर भी हम चेंज करते हैं। अब एक और ट्रिक है कि अगर आपको यहाँ से कलर ना मिल रहा हो या फिर आपको समझ में ना आ रहा हो तो इसे कैसे करते हैं, यहाँ जाके ह्यू एंड सैचुरेशन की आपको लेयर लेनी है और ये हाथ दिख रहा है, सो आपको यहाँ पे ये हैंड सेलेक्ट करना है और हैंड सेलेक्ट करने के बाद आपको कमांड होल्ड करना है और माउस का लेफ्ट बटन होल्ड करके उसे राइट साइड ले जाना है। तो ये देखिए कलर चेंज हो रहा है। अगर आप लेफ्ट साइड लाओगे ना तो वो पर्टिकुलर कलर चेंज होगा। इसका सेकंड एग्जांपल दिखाता हूँ मैं आपको। यहाँ से मैंने ह्यू एंड सैचुरेशन ये सिलेक्ट करना है, कंट्रोल को होल्ड करना है और माउस का लेफ्ट बटन दबा के आपको माउस को बस राइट साइड और लेफ्ट साइड मूव करना है। तो ये देखिए कलर चेंज हो रहा है, देख रहा है पर्टिकुलर कलर। अब नाउ मैं आप लोगों से एक रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ कि आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और कोई भी कमेंट कर सकते हैं, क्योंकि इससे यूट्यूब के एल्गोरिथम को थोड़ा हेल्प मिलेगा और वो इस वीडियो को और लोगों के पास पहुंचा पाएगा। ये काफ़ी ज़रूरी है मेरे चैनल के लिए भी और मेरे लिए भी, तो प्लीज़ बहुत अच्छा लगेगा मुझे। ना जो फोर्थ ट्रिक है वो है हम ब्रश की साइज़ को चेंज करेंगे अपने माउस से। माउस को लेफ्ट राइट ले जाओगे ना तो ब्रश की साइज चेंज होगी, और अगर ब्रश की हार्डनेस चेंज करनी है तो वो आपको अप डाउन, माउस को अगर अप डाउन करोगे तो उससे हार्डनेस चेंज होगा। ये कैसे करते हैं मैं आपको बताता हूँ। सो, अभी के लिए आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे ब्रश लिया हुआ है और मैं यहाँ से पेंट कर सकता हूँ। फॉर एग्जांपल अगर मुझे ब्रश की साइज़ बढ़ानी है तो मैं यहाँ पे नॉर्मली हम क्या करते हैं यहाँ से बढ़ाते हैं, ठीक है, साइज़, तो ये बढ़ गई साइज़। और यहाँ से हम हार्डनेस कंट्रोल करते हैं, यहाँ से मैं जीरो हार्डनेस रखूंगा तो कुछ ऐसा नहीं। लेकिन हम करेंगे क्या, अगर आपको यही माउस से करना है तो आप कंट्रोल और ऑल्ट एक साथ होल्ड करना है और माउस का लेफ्ट बटन दबा के माउस को राइट में ले जाएं। तो ये देखिए ये बड़ा हो रहा है ब्रश, ठीक है, ब्रश की साइज कंट्रोल हो रही है, इससे बड़ा छोटा हो रहा है। जैसे मैं इतना बड़ा कर लूँ।
ना अगर आपको हार्डनेस कंट्रोल करनी है, ठीक है, अपने ब्रश की, तो कंट्रोल ऑल्ट सेम आपको प्रेस करना है और डाउन ले जाना है अपने ब्रश को। तो ये देखिए हार्ड हो रहा है और ऊपर ले जा रहे हैं तो ये सॉफ्ट। फॉर एग्जाम्पल मुझे हार्ड करना है तो मैंने ये राइट साइड कर दिया, अब ये ब्रश हार्ड हो गया, ठीक है। तो इस तरीके से आप कंट्रोल कर सकते हैं, मैं बड़ा, बड़ा छोटा हार्डनेस कंट्रोल कर सकते हैं, ठीक है। पहले मैं ये बात बता दूं कि ये सब ट्रिक्स मैं इसलिए बता रहा हूं क्योंकि मुझे लगता है ये हम सब में कॉमन है जो ये ऑपरेशंस हम परफॉर्म करते हैं photoshop में। ये बेसिक ऑपरेशंस है जो हर कोई परफॉर्म करता ही होगा photoshop में, इसलिए मैं कॉमन कॉमन के लिए ये tips & tricks बता रहा हूँ। ना फोर्थ ट्रिक है कि आप एक लेयर को कैसे अपने माउस से कॉपी कर सकते हैं। तो इसके लिए आपको करना कुछ नहीं है, आपको ऑल्ट होल्ड करना है और अपने माउस को लेयर पैनल पे जाके उसी जिस लेयर को कॉपी करना है उसको सिलेक्ट करके एक बार ऊपर ड्रैग कर देना या फिर नीचे ड्रैग कर देना, तो वो कॉपी हो जाएगा। देखते हैं कैसे। फॉर एग्जाम्पल हमारे पास यहाँ पे पिक है, आप एक चीज़ याद रखिए कभी भी वो लेयर लॉक नहीं होनी चाहिए जिसे आपको कॉपी करना है। तो इसे हम अनलॉक कर लेते हैं पहले, और आपको करना क्या है, ऑल्ट होल्ड करना है और माउस को एक बार ऊपर ड्रैग करना है, इस लेयर को लेकर ऊपर एक बार ड्रैग कर देना है। ये देखिए ये कॉपी हो गया। अब फिर से मैं माउस को एक बार होल्ड करूंगा और ऊपर ड्रैग कर दूंगा। और अगर मैं यहीं से एक बार इसे कॉपी करना चाहता हूँ तो मैं ऑल्ट और कमांड को होल्ड करके माउस का बटन प्रेस करके एक बार इसे यहाँ राइट साइड लाऊंगा, फिर एक बार इसे राइट साइड लाऊंगा। तो ये कंट्रोल और ऑल्ट होल्ड करके आप यहाँ से भी कॉपी कर सकते हैं। नाउ सिक्स पॉइंट ये है कि जब भी आप ब्रश लेते हैं और एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करने की कोशिश करते हैं वो होता ही नहीं है, क्योंकि हम प्रोफेशनल नहीं है ड्राइंग में, बट हमें तो कोई जुगाड़ चाहिए। तो इसके लिए हम करेंगे क्या कि हम एक बार क्लिक करेंगे जहाँ से हमें लाइन ड्रॉ करनी है और फिर शिफ्ट होल्ड करके दूसरे प्लेस पे ड्रॉ करेंगे तो वो एक लाइन ड्रॉ कर देगा। अब यही चीज़ photoshop के ब्रश के लिए, हीलिंग टूल के लिए या क्लोन स्टैम्प टूल के लिए सेम अप्लाई होती है। फॉर एग्जांपल मैं बताता हूँ कैसे। सो यहाँ पे मेरे पास ब्रश है, मैं यहाँ पे एक बार टैप करूंगा, ठीक है, और शिफ्ट को होल्ड करके एक बार यहाँ टैप कर दूंगा तो ये सीधी लाइन हो गई। अभी मैं शिफ्ट को होल्ड किया हूँ और एक बार यहाँ टैप करूंगा तो ये सीधी लाइन आ गई, फिर टैप करूंगा तो ये सीधी लाइन आ गई। तो इस तरीके से आप टैप कर सकते हैं। अब ये क्लोन स्टैम्प टूल के लिए भी सेम कॉन्सेप्ट है। फॉर एग्जाम्पल तो अब मैं यहाँ से क्लोन स्टैम्प टूल मैंने लिया और यहाँ से मैं इसे क्लोन कर लूंगा। मैं चाहता हूँ ये सीधी लाइन क्लोन हो, ठीक है, तो मैं एक बार यहाँ क्लिक करूंगा और सीधे यहाँ पे आके, ठीक है, शिफ्ट को होल्ड करके एक बार क्लिक कर दूंगा तो ये देख रहा है ये सीधा क्लोन कर रहा है। मैं इसे हार्ड कर लूँ एक बार। अब मैं यहाँ से क्लोन करना चाहता हूँ तो मैंने यहाँ से एक बार किया। अब ये एक बार मैं टैप करूंगा यहाँ और सीधा क्लोन करना चाहूंगा तो मैं शिफ्ट दबा के क्लिक कर दूंगा तो ये देखिए बिल्कुल ये सीधा क्लोन हो गया। नाउ 7 नंबर, अब मोस्ट ऑफ द इमेजेस आपने देखी होगी जहाँ पे बैकग्राउंड व्हाइट कलर की होती है, ठीक है। मोस्ट ऑफ द इमेज के साथ यही होता है कि व्हाइट कलर की बैकग्राउंड होती है। तो अगर आप व्हाइट कलर की बैकग्राउंड को रिमूव करना चाहें तो एक छोटी सी ट्रिक है जो बहुत ही अच्छे से हर एक पार्ट से बैकग्राउंड व्हाइट कलर को रिमूव कर देगा, ठीक है, और उसी इमेज को आपको पीएनजी में बना के दे सकता है। और यही ट्रिक अगर ब्लैक बैकग्राउंड है पीछे प्योर तो उसको भी हटा सकती है, लेकिन मोस्ट ऑफ द टाइम हम ब्लैक बैकग्राउंड नहीं देखते, हम व्हाइट ही देखते हैं। तो मैं बताता हूँ इसे करते कैसे हैं। फॉर एग्जाम्पल हमारे पास यहाँ पे एक ट्री की इमेज है, मैं इसे कंट्रोल जैसे एक बार कॉपी कर लूंगा बैकअप के लिए, ठीक है, और यहाँ से मैं बैकग्राउंड में एक कोई सॉलिड कलर ले लेता हूँ आपको बताने के लिए, ठीक है। सो अभी ये वाली कलर है, अभी आप देख सकते हैं यहाँ पे व्हाइट बैकग्राउंड है, मुझे व्हाइट बैकग्राउंड हटाना है तो मैं राइट क्लिक करके ब्लेंडिंग ऑप्शंस पे जाऊंगा और यहाँ से ये दिस लेयर दिख रहा है, इसका ये जो देखा स्लाइडर, इसे राइट साइड मतलब लेफ्ट साइड लाऊंगा, ठीक है। अब ये देखिए हट रहा है ना, लेकिन अब इस ये देखिए ये बहुत ही हार्श मतलब बहुत ही हार्ड टाइप की एजेस आ रहा है। इसे स्मूथ बनाने के लिए आपको ऑल्ट होल्ड करके इसे सेपरेट कर देना है, ठीक है। दिख रहा है ये सेपरेट। अब जितना आप कंट्रोल करना चाहें उतना आप कंट्रोल कर सकते हैं अपने इससे, तो अपने इससे आप कंट्रोल कर सकते हैं जितना भी चाहें। मैं फॉर एग्जांपल इतना चाहता हूँ इसे थोड़ा सा इसे, ओके ओके देन अब आप मैं बैकग्राउंड का कलर भी चेंज कर सकता हूँ, मुझे जो बैकग्राउंड का कलर चाहिए, रेड चाहिए, ग्रीन चाहिए, क्या है ना। बोनस टिप की बात आती है, आप जब भी किस, किसी भी सॉफ्टवेयर में वर्क कर रहे हो, कंट्रोल एस सबसे इंपॉर्टेंट कीवर्ड है, क्योंकि ये आपके डॉक्यूमेंट को सेव कर देता है। और मैं हमेशा बोलूँगा कि टाइम टू टाइम अपने जो भी वर्क है उसे कंट्रोल एस से सेव करते रहिए, क्योंकि हम सब जानते हैं photoshop कितना ही अच्छा क्यों ना हो, मैं बुराई नहीं कर रहा, लेकिन हर एक मशीन पे वो क्रैश होता है, बिल्कुल पता नहीं क्या रीजन है, पर हमेशा क्रैश होता है। तो इसलिए आप कंट्रोल एस हमेशा दबा के रखें ना। अगर आपको कोई शॉर्टकट की पता हो या फिर ऐसी कोई टिप photoshop की जो आपकी प्रोडक्टिविटी बढ़ा सकती है, यानी हम लोगों की बढ़ा सकती है, तो आप कमेंट करके बता सकते हैं, क्योंकि शेयरिंग इज द केयरिंग सच में। And thank you all of you ये वीडियो देखने के लिए। मिलते हैं अगले tutorial में, बाय बाय।